इस वीडियो में हम देखेंगे Data Interpretation से पार्ट 9 और पार्ट 9 में हम देखेंगे मिक्स्ड ग्राफ से एक एग्जाम्पल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे Data Interpretation से पार्ट 9 और पार्ट 9 में हम डिस्कस करेंगे एक मिक्स्ड ग्राफ के एग्जाम्पल को। तो पार्ट 8 तक मैंने पहले ही आपको दिए हुए हैं, अगर आपने नहीं देखे हो सारे पार्ट्स तो आप नीचे जाके यहाँ पे लिंक दे रहा हूँ, देख सकते हैं, या फिर अगर आप मोबाइल पे हैं तो यहाँ पे आपको कॉर्नर में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, ताकि आपको जो बेसिक आइडिया है वो क्लियर हो जाए कि यहाँ पे जो कैलकुलेशंस होती हैं हम कैसे करते हैं और जो बेसिक टर्म्स होते हैं उनका मतलब क्या निकलता है। अगर आपने देखे हुए हैं तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पार्ट 9 को। अभी ये क्वेश्चंस हैं आपकी तरह ही एक सब्सक्राइबर्स हैं विवेक दास, उन्होंने मुझे मेल किए हुए थे, तो वहाँ से मैंने एक क्वेश्चन ये लिया हुआ है, ठीक है। तो इसे मैं सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, there are 6 banks S B I, B O B, P N B, C B I, C B, A B. मतलब सी बी और ए बी ये आपके कॉर्पोरेशन बैंक, इलाहाबाद बैंक, ऐसे आपके सारे बैंक्स हैं, 6 बैंक्स हैं। कह रहे हैं कि chart 1 shows the breakup of vacant post in these banks, ठीक है। चार्ट 1 जो है वो क्या शो करता है कि इन सारे बैंक्सों में कितनी वैकेंसी खाली हैं, कितने पोस्ट खाली हैं। और चार्ट 2 क्या शो करता है, shows the percentage breakup of requirement of personnel in different cadres in a bank. अब ये जो चार्ट 2 है हमारा, ठीक है, ये क्या शो करता है कि हर एक बैंक में अलग अलग डिपार्टमेंट के लगभग कितने पोस्ट परसेंटेज में खाली हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जैसे मान लीजिए हम SBI की बात करते हैं तो 728 टोटल पोस्ट खाली हैं, जिसमें से हमको पता है क्या कि 11% हैं जो IT officers के लिए हैं, 35% एग्रीकल्चर में खाली हैं, 10% लॉ ऑफिसर में खाली हैं, 27% फाइनेंस के लिए खाली हैं और 8% आपके टेक्निकल में और 9% राजभाषा अधिकारी के लिए खाली हैं। तो यहाँ पे ऐसे दिखाया गया और क्या कह रहे हैं कि assume that these percentage are the same for all the banks, कि ये जो परसेंटेज आपको दिखाया गया है ये सभी बैंकों के लिए सेम ही होगा, ठीक है। तो ये आपका चाहे बीओबी की बात करें, चाहे पीएनबी की, चाहे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की, कॉर्पोरेशन बैंक, इलाहाबाद बैंक, सब के लिए ये जो आपका परसेंटेज ब्रेकअप दिया गया है ये सब के लिए क्या है, सेम ही है, ठीक है। यहाँ पे नंबर अलग-अलग होंगे लेकिन परसेंटेज सेम होगा। अब इसी पे आधारित आपके क्वेश्चंस बने हैं और कैसे उन्हें सॉल्व करते हैं चलिए देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, SBI and PNB recruited IT officers as per given requirement. After few days some of the newly employed IT officer left SBI and joined PNB. कि SBI और PNB ने जितनी उनकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से क्या आईटी ऑफिसर्स को ज्वाइन कराया या उन्हें लिया, ठीक है। और लेकिन क्या कह रहे हैं कि कुछ दिनों के बाद कुछ आईटी ऑफिसर्स एसबीआई छोड़ के पीएनबी में चले गए। ओके, कह the number of new requirements of IT officers in SBI and PNB have now become equal. कह रहे हैं कि ऐसा करने से क्या हुआ कि जो नंबर है आपका एसबीआई और पीएनबी में नए रिक्रूटमेंट का, वो क्या हो जाता है, सेम हो जाता है, ठीक है। अब दोनों में लगभग इक्वल इक्वल लोग ही गए हुए हैं। तो कह रहे हैं कि the approximate percentage of the new recruits who left SBI is, कि आपको बताना है कि एसबीआई से जो लोग गए थे वो कितने परसेंट हैं। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसे क्वेश्चन। तो सबसे पहले हमको एसबीआई और पीएनबी में कितने आईटी ऑफिसर्स की भर्ती हुई है ये हमें निकालना होगा, ठीक है। तो कैसे हम निकाल सकते हैं इसे, तो हम एसबीआई यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एसबीआई में टोटल कितनी वैकेंट सीटें हैं 728, जिसमें से 11% आपकी भर्ती होनी है आईटी ऑफिसर्स की। तो मैं 728 का 11% निकाल सकता हूँ ईजिली। आपको पता होगा अगर आपने स्पीड मैथ की वीडियो देखी होगी कि 11 से लेकर के 20 तक के नंबर्स को आप कैसे ईजिली मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपको पता होगा स्प्लिट एंड मर्ज टेक्निक, उससे भी आप कर सकते हैं, या सिंपल 11 की टेबल है तो आप सिंपली इसे मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, ग्यारह गुणे में आठ करेंगे कितना आएगा अट्ठासी, ग्यारह गुणे में दो करेंगे बाईस और आठ कितना आ जाएगा तीस, और कितना बचेगा तीन। ग्यारह गुणे में सात करेंगे सतहत्तर, सतहत्तर और तीन कितना हो जाएगा अस्सी। तो ये कितना आ जाएगा अस्सी दशमलव जीरो आठ। दशमलव यहाँ पे क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज है, परसेंटेज का मीन्स इसके बटे में भी हंड्रेड होगा, तो हंड्रेड करेंगे तो दो अंक के बाद यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। तो ये लगभग अस्सी दशमलव जीरो आठ आ गया। बताइए आदमी कितने हो सकते हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली ये अप्रॉक्सीमेट हम निकालेंगे कि अस्सी लोगों ने ज्वाइन किया है किसको, एसबीआई को, क्योंकि 0.8 आदमियों को काट छांट के तो हम ला नहीं सकते हैं। दूसरे की बात करते हैं पीएनबी की, तो पीएनबी में टोटल पाँच सौ सड़सठ लोग हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ पीएनबी और देखता हूँ कितने लोगों को भर्ती किया है, तो पाँच सौ सड़सठ और गुणे में क्या ग्यारह परसेंट। कैसे निकालेंगे, ठीक उसी तरह ग्यारह गुणे में सात सतहत्तर, ग्यारह गुणे में छः और सात तिहत्तर, ग्यारह गुणे में पाँच और सात कितना आ जाएगा आपका बासठ, बासठ दशमलव तीन सात। और ये इसे अप्रॉक्सीमेट हम लिख सकते हैं कि बासठ लोगों ने ज्वाइन किया है, ठीक है। तो ये तो आ गया क्या कि एसबीआई में अस्सी लोगों ने ज्वाइन किया और पीएनबी में बासठ लोगों ने ज्वाइन किया आईटी ऑफिसर्स के तौर पे। अब कह रहे हैं कि कुछ लोग इसमें से निकल के पीएनबी में आ जाते हैं, ओके। तो कुछ लोग इसमें से निकल के पीएनबी में आ जाते हैं, तो हमको निकालना क्या होगा, सबसे पहले तो ये निकालना होगा कितने लोग यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रहे हैं। और इस तरह आते हैं कि अब पीएनबी और एसबीआई में लोगों की संख्या क्या हो जा रही है, बराबर हो जा रही है। तो सबसे पहले इसे हम निकाल लेते हैं। देखिए इसे निकालने के दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका मैं आपको बताता हूँ कि हम इन दोनों को ऐड करके बटे में दो कर दें तो पता चल जाएगा इक्वल अमाउंट है, मतलब एवरेज दोनों में सेम होगा। तो 80 प्लस बासठ और बटे में दो, ये कितना आ जाएगा, 80 और बासठ करेंगे आठ छः चौदह दो बयालीस और बटे में दो कितना आ जाएगा, सेवेंटी वन। मतलब अब सेवेंटी वन इसमें है और सेवेंटी वन इसमें है, तो बताइए अस्सी से सेवेंटी वन हुआ, कितने लोग गए होंगे, नौ लोग गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ से निकल आया कि नौ लोग यहाँ से गए होंगे और यहाँ पे बासठ का इकहत्तर बना, तो मतलब नौ लोग आए होंगे। दूसरा तरीका क्या हो सकता है इसका कि आप अस्सी और बासठ को सब्ट्रैक्ट करिए, कितना आ जाएगा, अठारह, ठीक है। अठारह लोगों का यहाँ पे डिफरेंस आता है कि दोनों में अठारह लोगों का डिफरेंस है। इसका मतलब क्या कि बटे दो कर दीजिए, तो यहाँ से भी आपको निकल के आता है क्या कि नौ लोग इधर आ जाएं और नौ लोग वहीं पे रहें, तो मतलब क्या होगा कि अब सेम नंबर ये हो जाएगा। तो दोनों तरीके से निकाल सकते हैं और ये कोई निकालना बड़ी बात नहीं है। तो नौ लोग ट्रांसफ़र हुए हैं और हमको क्या निकालना है, अप्रॉक्सीमेट परसेंटेज जो भी यहाँ पे नए रिक्रूट आए थे जो एसबीआई को छोड़े हैं। तो नौ लोग गए थे, टोटल कितने लोग थे, अस्सी लोग थे। तो अस्सी लोगों में से हमको निकालना है कि नौ लोग जो गए थे वो कितने परसेंट गए होंगे। तो नौ बटे में क्या करेंगे अस्सी और गुणे में क्या करेंगे सौ, ठीक है। इस तरह आप इजीली निकाल सकते हैं। जीरो से जीरो कट गया, नब्बे बटे में आठ करेंगे कितना आएगा, आठ एक कम आठ, आठ एक कम आठ, और पॉइंट के बाद भी ये कटता जाएगा तो लगभग ग्यारह परसेंट अप्रॉक्स में वैल्यू आ जाएगी। तो यही आपका आंसर होगा, टिक लगाइए और आगे बढ़ जाइए, ठीक है। ये सब चीज़ें जो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ डायरेक्ट, ये पहले भी मैंने कई बार रिपीट की हुई हैं, तो अगर आपने नहीं देखे हैं वो सारे वीडियोस तो आसानी से जाके उन्हें देख सकते हैं। ये कुछ उसी तरीके से था कि नौ is what percent of eighty, तो कैसे हम x is what percent of y निकालते थे, एक्स बाई वाई और इंटू में हंड्रेड कर देते थे और ये हमारा आ जाता था। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे किया हुआ है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। By what percent the number of recruitments of law officer more less in PNB, CB, Corporation Bank and Allahabad Bank taken together than in SBI, POB and CBI taken together. मतलब आपको बताना क्या है कि यहाँ पे तीन बैंकों का एक ग्रुप है और यहाँ पे तीन बैंकों का एक ग्रुप है। आपको बताना क्या है कि एक बैंक का जो ग्रुप है वो दूसरे बैंक से कितना परसेंट अधिक है या कितना परसेंट कम है। अब इस तरह की जो प्रॉब्लम होती है जहाँ पे परसेंटेज मोर और लेस निकालना होता है, इसका जो फॉर्मूला है मैंने आपको पहले पार्ट में बताया है Data Interpretation के, तो प्लेलिस्ट में से जाके देख सकते हैं, ठीक है। अगर इस तरह का कुछ फॉर्मेट रहता है कि x is what percent more और लेस देन वाई करके ऐसे रहता है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, एक्स माइनस वाई अपॉन में वाई इंटू में हंड्रेड, ये इसका फॉर्मूला निकल के आता है। तो यहाँ पे आपको देखना होगा कि कंपैरिजन किससे हो रहा है, जिससे कंपैरिजन हो रहा है वो आपका नीचे रहेगा। तो यहाँ पे कंपैरिजन किससे हो रहा है, इस वाले ग्रुप से हो रहा है, तो ये आपका नीचे रहेगा और ऊपर क्या रहेगा, पी एन बी, सी बी और ए बी, और माइनस में इसे हम करेंगे, ठीक है। तो बस इसी तरह अब आपको करना है। तो आप निकाल लीजिए P N B, central corporation bank और इलाहाबाद बैंक में लॉ ऑफिसर्स के रिक्रूटमेंट कितने हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से निकाल सकते हैं। देखिए इसको करने के तीन तरीके हो सकते हैं, तीनों ही देख लीजिए तो आपको समझ में आएगा कि कौन सा तरीका आपको फॉलो करना है। पहला तरीका क्या हो सकता है कि आप लॉ ऑफिसर देखिए कितना है, दस परसेंट है, तो आप पी एन बी के दस परसेंट निकालिए, कॉपरेशन बैंक के दस परसेंट निकालिए, इलाहाबाद बैंक के दस परसेंट निकालिए और सबको जोड़ दीजिए। इसी तरह इसके साथ भी करिए और सबको जोड़िए और घटा के आपका आंसर निकल आएगा। दूसरा काम आप क्या कर सकते हैं कि टेन परसेंट आप यहाँ से कॉमन लीजिए, टेन परसेंट कॉमन लीजिए और सबको लिख दीजिए। कैसे? जैसे पीएनबी के लिए हम लिखेंगे पाँच सौ सड़सठ प्लस सेंट्रल बैंक के लिए लिखेंगे चार सौ सत्ताईस, इलाहाबाद बैंक के लिए लिखेंगे पाँच सौ आठ। माइनस में करेंगे दस परसेंट निकालेंगे एसबीआई का और अपॉन में इसी तरह करके निकाल सकते हैं। ये दूसरा तरीका है, ये भी क्या है आपका लेंदी है। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो इतना सा आप बात समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो कंपैरिजन हम कर रहे हैं वो सबका सब दस परसेंट से ही हो रहा है। यहाँ पे अगर आपके डिपार्टमेंट्स अलग हो गए होते, जैसे एक कहता कि ये पहला वाला ग्रुप कहता कि लॉ ऑफिसर का है, तो दूसरे वाले ग्रुप से कहता आईटी से, एग्रीकल्चर से कितना परसेंट अधिक है या कम है, तब आपका ये तरीका काम आता। लेकिन आपको जब एक ही ग्रुप दिया गया है तो इस दस परसेंट को भी लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ऊपर और नीचे आके तो सब कट जाना है। देखिए यहाँ से भी मैं दस परसेंट कॉमन ले लूँगा और नीचे भी आपका दस परसेंट आएगा इसके लिए, तो वो भी आपका कॉमन आ जाएगा, तो ये तो पहले ही कट जाना है, तो इसे लेना ही क्यों, तो इतना समय भी वेस्ट नहीं करना है। तो क्या करेंगे हम, PNB, corporation bank, Allahabad bank को ऐड करेंगे, फिर सीबीआई, बीओबी और एसबीआई को ऐड करेंगे और अपना काम हो जाएगा। बस इतना ही करना है। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, जैसे एक को मैं नाम दे देता हूँ, ये आपका जो ग्रुप वन है इसे एक्स देता हूँ, ग्रुप टू को वाई नाम देता हूँ। दोनों को ऐड कर लीजिए। क्या क्या वैल्यूज़ हैं, पाँच सौ सड़सठ, चार सौ सत्ताईस प्लस पाँच सौ आठ। ऐड करिए कितना हो सकता है। अब इसे ऐड करने के दो तरीके हो सकते हैं, जैसा मैं करता हूँ मैं उसी तरीके से करूँगा। मैं लेफ्ट हैंड साइड सेट करता हूँ, पाँच चार नौ, नौ और पाँच कितना हो जाएगा चौदह, और इसे क्या कहेंगे लगभग चौदह सौ। सात छः दो आठ और आठ ये रहेगा तो प्लस अस्सी, सात सात चौदह, चौदह और आठ कितना हो जाएगा बाईस, तो ये कितना आ गया बाईस। ठीक है, तो ये आपका मिल जाता है। अब इसे आप ऐड कर सकते हैं आसानी के साथ, कितना आ जाएगा ये पंद्रह सौ दो। देखिए बिल्कुल टेंशन नहीं, कहीं भी कुछ भी छूटने का डर नहीं रहता। पंद्रह सौ दो आ गया तो अप्रॉक्स में हम इसे पंद्रह सौ ले सकते हैं। ठीक है, पंद्रह सौ दो है तो अप्रॉक्स में पंद्रह सौ ले सकते हैं। इसी तरह वाई के लिए हम लिख लेते हैं क्या है, सात सौ अट्ठाईस प्लस नौ सौ पैंतालीस और प्लस आठ सौ पच्चीस। ठीक है, जोड़ लेते हैं उसी तरह नौ और सात कितना हो जाएगा सोलह, सोलह और आठ कितना होगा, सोलह और आठ आपका हो जाएगा चौबीस सौ, प्लस में करेंगे चार दो छः, छः दो आठ मतलब अस्सी, प्लस में करेंगे और कितना हो जाएगा पाँच पाँच दस और अठारह, ये आपका निकल के आएगा अठारह। तो इसे आप ऐड करेंगे तो ये लगभग हो जाएगा आपका चौबीस सौ अट्ठानवे। देखिए यहाँ पे दो बढ़ा दिया, कम किया था तो यहाँ पे दो बढ़ा देंगे तो ये लगभग आपका हो जाएगा पच्चीस सौ। दोनों निकल आए, एक्स और वाई की जगह पे रिप्लेस कर दीजिए। क्या लिखेंगे, पंद्रह सौ माइनस में पच्चीस सौ और बटे में क्या आ जाएगा पच्चीस सौ और गुणे में क्या आ जाएगा सौ, ठीक है। तो ये आपकी वैल्यू निकल के आई। अब यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ में से पच्चीस सौ अगर आप घटाएंगे तो या तो आप कर सकते हैं यहाँ से जीरो जीरो काट दीजिए, पंद्रह सौ में से पच्चीस सौ आप घटाएंगे तो आपको माइनस में वैल्यू मिलेगी। माइनस क्या इंडिकेट करता है कि कमी आई है, कि ये आ जाएगा एक हज़ार और बटे में करेंगे पच्चीस, काटेंगे कितना आ जाएगा माइनस फोर्टी परसेंट। मतलब क्या है कि अप्रॉक्सीमेटली लगभग चालीस परसेंट ये कम आ रहा है। तो माइनस और प्लस कैसे होगा, यहाँ पे आप यही फॉर्मेट लेके चलिएगा तभी आपको समझ में आएगा। अगर ये माइनस आता है मतलब कमी आ रही है, और अगर ये प्लस है मतलब यहाँ पे अधिकता हो रही है, मोर है, ठीक है। तो मोर और लेस हम साइन से पहचानेंगे। तो ये माइनस फोर्टी परसेंट आया मतलब यहाँ पे कमी आ रही है। I hope आपको समझ में आया होगा कैसे आपको स्टेप्स को कट डाउन करना है, यहाँ पे मैंने आपको बताया है। तो इसी तरह आप एग्जाम में भी करिएगा। हाँ, अगर यहाँ पे अलग अलग दे देता, जैसे IT officer और एग्रीकल्चर के लिए कंपेयर कर देता, तब आपको पूरे स्टेप्स इस तरीके से लिखने पड़ते, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं निकलता, ठीक। चलिए देखते हैं अगला सवाल क्या है। What is the ratio of requirement of finance executive in PNB and corporation bank taken together with Central Bank of India and Allahabad Bank taken together. आपको रेशियो निकालना है किसका, पीएनबी और सीबी का और सीबीआई और एबी का। तो ये आपको रेशियो निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि जैसे अगर आंसर आपका निकल के आता है चार अनुपात में सात है, मान लीजिए ऐसे आंसर निकल के आता है, तो आपको जो ऑप्शन होते हैं उसमें एक ऑप्शन आपको इस तरह मान लीजिए ए मिल गया जाएगा चार अनुपात सात, तो बी ऑप्शन आपको सात अनुपात चार भी मिला रहता है। तो कैसे पहचानेंगे कि कौन सा सही है? चार और सात तो सही सही आया, लेकिन चार अनुपात सात हो गया, सात अनुपात चार होगा, ये पहचानना आपके लिए ज़रूरी होता है कि कैसे पहचानेंगे। तो कुछ नहीं पहचान की ज़रूरत है, जो भी पहले आएगा उसे आप ऊपर रखेंगे, जो भी बाद में आएगा उसे आप बाद में रखेंगे, मतलब नीचे रखेंगे डिनोमिनेटर में, और आसानी से सवाल सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए पहले मैं पीएनबी और सेंट्रल बैंक में देख लेता हूँ फाइनेंस एग्जीक्यूटिव कितने हैं, तो ये निकालना होगा। कैसे निकाल सकते हैं, देखिए फिर से वही बात यहाँ पे आती है जो मैंने आपको पिछले में बताई थी। इसको आप इस तरह निकाल सकते हैं, फाइनेंस एग्जीक्यूटिव देखिए कितने हैं आपके, तो 27%, तो 27% यहाँ पे लिखूंगा, और पीएनबी और सीबी में देखूंगा कितना है, पाँच सौ सड़सठ प्लस में चार सौ सत्ताईस, और अपॉन में करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका सीबीआई और इसमें तो 27% अपॉन में इसमें सीबीआई में देखिए कितना है 825, और इलाहाबाद बैंक में देखिए कितने हैं 508। अब इसका आप टोटल करके आप 27% निकालेंगे, उसके बाद वैल्यू निकालेंगे, तो वो एकदम गधों वाला काम है, ऐसा नहीं करना है। आपको पता है जब एक ही यहाँ पे सेक्टर यहाँ पे लिया गया है तो इसको लेने की क्या ज़रूरत है, कॉमन लेके कट जाएगा। तो ये काम तो करना ही नहीं, ये बिल्कुल फालतू का काम है, इससे बचना है आपको। केवल इस वैल्यू को आप ऐड करिए, सात सात कितना हो जाएगा चौदह, छः और दो कितना हो जाएगा, आठ और एक नौ आ जाएगा आपका, और पाँच और चार कितना आ जाएगा, नौ, नौ सौ चौरानवे आया नीचे। और नीचे देखते हैं कितना है, आठ और पाँच कितना आ जाएगा, तेरह, और दो एक तीन हो जाएगा, और आठ पाँच तेरह, तेरह सौ तैंतीस आ गया नीचे। अब देखिए क्या ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है, तो आप अगर कोशिश करके देखेंगे तो आपका कटेगा नहीं। और काटने से पहले एक बार देख लेंगे कि क्या इस तरह का ऑप्शन आपके पास मौजूद है क्या। तो जो मुझे क्वेश्चन मिला हुआ था तो उसमें इस तरह का ऑप्शन मौजूद था, तो यही आपका सही ऑप्शन हो जाता है, कुछ भी करने की और ज़रूरत नहीं है। ऑप्शंस यहाँ पे मैंने नहीं लिखे हैं, उसकी दो वजह हैं। एक तो आप पूरा एकदम रॉ मेथड से करिए, आपको कुछ भी नहीं पता है, ऑप्शन वगैरह कुछ नहीं पता है, फिर भी आप करिए, इससे क्या होता है आपका कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। ऑप्शंस में तो कई सारे लोगों का तुक्का सही हो जाता है, लेकिन उनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता है। और दूसरे प्रॉब्लम ये थी कि यहाँ पे जगह की मुझे कमी पड़ रही थी, क्योंकि यहाँ पे आपको फिगर भी दिखाना था ऊपर साफ साफ, और यहाँ पे क्वेश्चन करने के लिए जगह की कमी थी, इसलिए मैंने ऑप्शंस को स्किप कर दिया है। तो ये आपका ऑप्शन सही होगा। इसी तरह आपको करना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है कौन सा ऊपर होगा कौन सा नीचे होगा। जो जिस क्रम में दिया होगा तो पहले होगा वो आपका न्यूमरेटर में होगा, बाद वाला डिनोमिनेटर में होगा। इस तरह आपको लेकर के चलना है। चलिए देखते हैं चौथा क्वेश्चन क्या है कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और इलाहाबाद बैंक ने हायर किए कितने 15% ऑफ राजभाषा अधिकारी देन देयर ओन रिक्वायरमेंट्स, कि 15% राजभाषा अधिकारियों को ज्वाइन कराया है अपने यहाँ। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो राजभाषा अधिकारी के लिए केवल 9% का यहाँ पे कोटा है, लेकिन इन्होंने 15% को हायर कर लिया है, मतलब कोटे से अधिक हायर कर लिया है। तो कह रहे हैं कि after one year the total strength of the staff was brought down to the original strength through retrenchment of some employees. What is the difference between the initial strength and current strength of the employee. कह रहे हैं कि एक साल के बाद क्या होता है कि कुछ लोगों को ये लोग क्या करते हैं, अपने यहाँ से निकाल देते हैं। जो 15% भर्ती किए थे इसमें से कुछ की छुट्टी कर देते हैं। तो छुट्टी इस तरह से करते हैं कि जो अब एम्प्लॉयज़ बचे हुए हैं वो 9% ही बचे रह जाते हैं, जैसा कि पहले होना चाहिए था। तो आपको बताना क्या है कि पहले जो स्ट्रेंथ थी और अभी जो स्ट्रेंथ है दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है। मतलब आपको निकालना क्या होगा कि 15% पहले निकालिए कि इन्होंने कितना भर्ती किया है और उसके बाद कितने एम्प्लॉयज़ को निकाला है कि अब यहाँ पे उतने ही एम्प्लॉयज़ बचे हैं कि 9% के बराबर हो जाए। तो कैसे कर सकते हैं इसे आप? तो देखिए सिंपल है, हम करेंगे कैसे। सबसे पहले तो निकाल लेते हैं कि इन दोनों ने कितने लोगों को हायर किया हुआ है अपने यहाँ से। तो कैसे हम निकाल सकते हैं इसे? तो एक तो तरीका होता है 15% आप लीजिए इलाहाबाद बैंक का निकालिए, और एक तरीका है कि 15% लीजिए और सीबीआई का निकालिए, दोनों का साथ में निकालिए। हम क्या करेंगे कि अगर हम सीबीआई और इलाहाबाद बैंक को जोड़ करके डायरेक्ट उसका 15% निकालें तो हमको पता चल जाएगा कि टोटल कितने लोगों को इन्होंने ज्वाइन कराया है। तो कैसे करेंगे हम?
पाँच सौ आठ प्लस आठ सौ पच्चीस को जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा, आठ और पाँच आएगा तेरह, दो एक तीन और आठ पाँच तेरह, कितना आ गया, तेरह सौ तैंतीस आ गया। ठीक, ये इन्होंने टोटल एम्प्लॉयज़ थे, इनकी वैकेंट सीटें थी और इसका पंद्रह परसेंट इन्होंने ज्वाइन कराया है। तो पंद्रह परसेंट निकाल लीजिए, कैसे आ सकता है, आसानी के साथ आ सकता है। पंद्रह का बस गुणा कर दीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस और पाँच करेंगे तो क्या आ जाए, चार करेंगे तो क्या आ जाएगा, उनचास, फिर से उनचास आएगा, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, कितना आ गया इतना। और यहाँ पे हंड्रेड है तो दो अंक के बाद दशमलव लगा दिया तो एक सौ निन्यानवे दशमलव नौ पाँच, मतलब अगर देखा जाए तो टोटल दो सौ लोगों को इन्होंने ज्वाइन कराया, दोनों ने मिल के ज्वाइन कराया। ठीक है, यहाँ पे हमने साथ में ही क्यों निकाला है, क्योंकि हमको यहाँ पे टोटल स्ट्रेंथ निकालनी थी, अलग-अलग नहीं निकालना था। अगर हमसे ये पूछा जाता कि अलग-अलग डिफरेंस बताइए, तब हमको पंद्रह परसेंट इसका निकालना पड़ता और पंद्रह परसेंट इसका निकालना पड़ता, लेकिन टोटल बात की गई है तो हमने निकाल दिया कि दो सौ लोगों की टोटल भर्ती हुई थी पंद्रह परसेंट के हिसाब से। फिर उसके बाद क्या होता है कि कुछ लोगों को निकालते हैं, कितने लोगों को निकालते हैं कि ताकि वो नौ परसेंट पे आ जाए। तो फिर से हम तेरह सौ तैंतीस का क्या निकाल लें, नौ परसेंट निकाल लें, कितना आ जाता है। तो तेरह सौ तैंतीस का नौ परसेंट निकालिए, ठीक उसी तरह नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस, उनतीस और उनतीस, नौ कम नौ दो ग्यारह, दो के बाद दशमलव एक सौ उन्नीस दशमलव आया, मतलब ये लगभग एक सौ बीस के है। तो अब नौ परसेंट के हिसाब से एक सौ बीस लोगों को लेना चाहिए था, लेकिन लिया कितने को, दो सौ को। तो कितने लोगों को निकाला गया, दोनों को घटाइए क्या आ जाएगा, अस्सी लोगों को लगभग इन्होंने निकाल दिया। तो अगर पूछा क्या गया है कि इनिशियल स्ट्रेंथ क्या थी, दो सौ थी, और फाइनल अभी करंट स्ट्रेंथ क्या है, एक सौ बीस है। तो टोटल अस्सी लोगों को निकाला गया। जब पूछा जाए डिफरेंस तो वो भी क्या है, अस्सी है। दोनों ही तरीके से आप निकाल सकते हैं आसानी से। तो कभी भी आप इस तरह का काम नहीं करेंगे कि पंद्रह परसेंट आप पहले सीबीआई का निकाल रहे हैं, फिर इलाहाबाद बैंक का निकाल रहे हैं, उसके बाद ऐड करेंगे, फिर आपको यहाँ पे उसी तरह फिर से दो सौ आएगा, उसके बाद फिर दूसरी तरफ करेंगे नौ परसेंट निकालेंगे। तो ये सब काम आपको नहीं करना है। जब आपको पता है कि एक ही डिपार्टमेंट से आपको लेना देना है तो दोनों को ऐड कर दीजिए और डायरेक्ट पंद्रह परसेंट उसका आप निकाल सकते हैं। यहाँ पे अगर अलग-अलग की बात की गई होती तब हमको अलग-अलग निकालना पड़ता, लेकिन जब टोटल की बात की गई है तो ऐड करके डायरेक्ट ही निकालिए। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है कि in corporation bank about how many more technical officers should be employed than the required number so that the ratio of technical officer to that of finance executive becomes two is to three. कह रहे हैं कि कॉर्पोरेशन बैंक में कितने और टेक्निकल ऑफिसर्स को भर्ती किया जाना चाहिए कि अगर बाद में उनका रेशियो निकाला जाए, अभी उन्होंने कुछ भर्ती कर रखे हैं, करें कितने और भर्ती कर लेने चाहिए कि बाद में अगर यहाँ पे रेशियो निकाला जाए तो टेक्निकल ऑफिसर और फाइनेंस एग्जीक्यूटिव का रेशियो टू इस टू थ्री आए। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे कि यहाँ पे हम चार सौ सत्ताईस का सबसे पहले निकाल लेते हैं। टेक्निकल ऑफिसर्स कितने हैं, आठ परसेंट हैं, तो इनका हम आठ परसेंट निकाल लेते हैं कितना है। ठीक है, एट परसेंट निकालते हैं तो निकाल सकते हैं, इजी है। देखिए इसे दो तरीके से कर सकते हैं, स्प्लिट एंड मर्ज से भी कर सकते हैं। स्प्लिट एंड मर्ज से करना चाहें तो उससे कर लीजिए, आसान होगा।
आपको पहाड़ा आता है आठ का तो आप आठ के पहाड़े को भी गुणा करके कर सकते हैं। दोनों तरीके से मैं करके दिखा देता हूँ आगे के लिए, अभी तो मुझे पता है आप कर लेंगे। जैसे आठ सते छप्पन करेंगे, पाँच आएगा, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस होगा, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और दो चौंतीस, ये चौंतीस दशमलव एक छः आएगा, परसेंट है मतलब यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा चौंतीस दशमलव एक छः, मतलब अगर आप अप्रॉक्स में देखना चाहें तो चौंतीस आपके लगभग एम्प्लॉयज़ यहाँ पे हैं। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आई। फिर हम देखते हैं कि टोटल फाइनेंस में कितने लोग हैं, तो 427 का 27% आप निकाल लीजिए और आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं। 27 की टेबल आती है तो ठीक है, वरना आप इसे स्प्लिट एंड मर्ज के थ्रू भी निकाल सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं शायद आपको दूसरा तरीका बताना भूल गया। दूसरे तरीके से कैसे कर सकते हैं, इसे मैं 400 प्लस बीस प्लस सात करके लिख सकता हूँ और आठ से मैं गुणा कर दूंगा और हर बार ध्यान रखूँगा कि दो अंकों के बाद मैं पॉइंट लगाता जाऊँगा। जैसे आठ चौक बत्तीस होगा तो बत्तीस सौ आएगा तो मैं इसे बत्तीस लिखूंगा, फिर यहाँ पे आठ दूनी सोलह होगा तो मैं इसे वन पॉइंट सिक्स लिखूंगा और आठ सते छप्पन होगा तो ये ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन आ गया। तो देखिए, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो दो बन जाएगा और दो में दो जोड़ेंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा चौंतीस। तो यहाँ से देखिए कितनी तेज़ी से हम निकाल सकते हैं। ठीक है, पहाड़े पढ़ने में गलतियाँ हो सकती हैं लेकिन यहाँ पे गलती होने का चांस नहीं है। ठीक इसी तरह इसको भी आप कर सकते हैं कैसे कि 427 गुणे में 27 को मैं तोड़ लेता हूँ, किसमें 25 प्लस दो में, और 25 प्लस दो में क्यों तोड़ा, ठीक है, 30 माइनस तीन में क्यों नहीं तोड़ा, तो इसलिए क्योंकि 25 का गुणा करना हमको आता है, आसान है। इसका वन बाई फोर्थ करेंगे और 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे परसेंटेज है तो 100 से मल्टीप्लाई करने की भी जरूरत नहीं, वन बाई फोर्थ बस आपको निकालना है। तो इसका वन बाई फोर्थ आप निकाल सकते हैं, कितना आ जाएगा, चार एक कम चार, जीरो लगाएंगे और ये 28 बार लगभग चला जाएगा तो 7 बार में चला जाएगा, ठीक है। तो 28 होता है तो चार सत्ते अट्ठाईस, सात बार में ये चला गया। फिर आप इसी तरह दो का निकाल लीजिए, तो दो से अगर गुणा करेंगे इसमें चार सौ सत्ताईस में तो लगभग ये आपका कितना होगा, ये आपका निकल के आएगा आठ सौ चौवन, ठीक है। तो आठ सौ चौवन का मतलब क्या होगा, सौ से हम भाग भी दे देंगे उसमें तो आठ दशमलव पाँच सात ये आएगा, ठीक है। तो सॉरी पाँच चार ये आएगा, तो आठ और सात जोड़ेंगे कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। तो ये 115 अप्रॉक्स आ जाएगा, ठीक है। 115 अप्रॉक्स लोगों को यहाँ पे सम्मिलित किया गया। अभी कुछ लोग सोच रहे होंगे कि पॉइंट फाइव फोर है तो हम एक ज़्यादा क्यों नहीं ले सकते हैं, तो आप ले भी सकते हैं ज़्यादा, लेकिन इतनी बात आप सोचिए कि लगभग इतने लोग तो आपको कंप्लीट मिल रहे हैं ना, पॉइंट फाइव फोर लोग आपको नहीं मिल रहे हैं, तो आप एक्स्ट्रा जोड़ेंगे नहीं, बल्कि जितने लोग टोटल आपको फिक्स मिले हैं उतना ही हम ले रहे हैं, ठीक है। तो 115 ये आ गया, 34 ये आ गया, ओके। अब फिर हमको क्या पता है कि इसमें किसमें पहले वाले में कितने लोग और जोड़े जाएं कि अब इनका ratio two is to three आया। तो कैसे करेंगे हम, चौंतीस प्लस एक्स मान लीजिए और जोड़े गए और 115 का रेशियो निकाल रहे हैं, क्या हो जाएगा two is to three. Solve करिए इसे, क्या आ जाएगा, सॉल्व करने पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा 230 और 34 का गुणा तीन में करेंगे, 34 का गुणा तीन में करेंगे तो ये आपका मिल जाएगा एक सौ दो माइनस प्लस में थ्री एक्स, एक सौ दो को एक सौ दो सौ तीस में से घटाएंगे तो ये आपको निकल के आएगा एक सौ अट्ठाईस और बटे में क्या आएगा तीन, तीन चौके बारह और तीन तिया लगभग नौ, तो लगभग तिरालीस लोग आपको मिल जाते हैं अप्रॉक्स में कि और लगाने चाहिए यहाँ पे टेक्निकल वाले में ताकि इनका ratio two is to three हो जाए। तो इस तरीके से भी निकाल सकते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे मैंने मैंने थोड़ा टाइम लिया था, हो सकता है कुछ लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा कि आपकी जो कैलकुलेशन है ना, कुछ लोग कहते हैं मेरी स्पीड नहीं बन पा रही, यही वजह होती है कि आप इसे कैलकुलेट करते हैं सत्ताईस को सात से दो से चार से, इसलिए स्पीड कहाँ से बनेगी अगर आपको ये सारे तरीके नहीं पता है तो। और हम इसे कैसे इंप्लीमेंट करना है ये भी पता होना चाहिए, सही समय पे सही दिमाग लगाना चाहिए आपको। और देखिए मैंने एक सौ पंद्रह ला दिया यहाँ पे, आप अगर कैलकुलेट करेंगे तो हो सकता है आपको लाने में तीस सेकेंड लगेंगे, मैं अगर कैलकुलेट करूँगा तो पाँच से सात सेकेंड में आंसर को ला दूंगा। तो तीस सेकेंड और पाँच से सात सेकेंड में अंतर तेईस सेकेंड का है, ठीक है। जितने में पूरा क्वेश्चन कर लूँगा उतने में आप केवल एक वैल्यू ही ला पाएंगे, तो स्पीड कहाँ से बनेगी, इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा एक्सप्लेन किया है। चलिए देखते हैं इसी क्वेश्चन को हम थोड़ा सा और कम समय में कैसे कर सकते हैं। जितना कर रहे हैं उतना तो ठीक है, लेकिन अगर थोड़ा सा और समय बचा लें तो क्या हर्जा है। अब आपको पता क्या है कि यहाँ पे जो सारी कैलकुलेशन हो रही है वो केवल कॉरपोरेशन बैंक के बिहाफ पे हो रही है, तो इसी के बिहाफ पे हो रही है दोनों ही, चाहे मैं यहाँ पे फाइनेंस की बात करूँ चाहे टेक्निकल की बात करूँ, दोनों ही ऑफिसर्स की बात इसी के कॉरपोरेशन बैंक के बिहाफ पे कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे कॉरपोरेशन बैंक को इंक्लूड ही क्यों करें। जैसे मैंने पिछले सारे क्वेश्चन में भी कहा था कि जो कॉमन है दोनों में तीनों में उसे इंक्लूड करने की ज़रूरत ही क्या है। तो यहाँ पे अगर मैं सीधे ऐसे लिख लेता हूँ कि परसेंट में वैल्यू निकाल लेता हूँ कितने परसेंट लोगों की और ज़रूरत होगी। तो पहले देखिए टेक्निकल क्षेत्र में आठ परसेंट लोग हैं, मान लीजिए इसमें एक्स परसेंट मैंने और डाल दिए, और यहाँ पे सत्ताईस परसेंट लोग हैं, और अगर एक्स और डाल देंगे तो इनका रेशियो क्या बन जाएगा, टू इस टू थ्री का बन जाएगा। सीधे इसे सॉल्व करिए कितना आ जाएगा आपका, चौबीस प्लस थ्री एक्स बराबर में चौवन। तो यहाँ पे x बराबर क्या हो जाएगा, चौबीस दूसरी तरफ जाएगा क्या बचेगा तीस, और यहाँ पे तीन आ जाएगा और काटेंगे तो कितना आ जाएगा टेन परसेंट। मतलब x की वैल्यू कितनी निकाली, दस परसेंट और लोगों की जरूरत होगी। दस परसेंट किसका, चार सौ सत्ताईस का। तो चार सौ सत्ताईस गुणे में दस परसेंट निकालेंगे कितना आ जाएगा, बयालीस दशमलव सात, या अप्रॉक्सीमेटली कह लें तो फोर्टी थ्री परसेंट यहाँ से डायरेक्ट आंसर निकला है। कुछ भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं, कोई गुणा भाग करने की जरूरत नहीं है। इसी क्वेश्चन में अगर आप थोड़ा सा और दिमाग अप्लाई करना चाहें तो आप और भी आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। आपको पत क्या पता है कि एट प्लस एक्स अपॉन में ट्वेंटी सेवन बराबर टू अपॉन में थ्री, मतलब क्या है कि थ्री जो आपका रेशियो है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट के बराबर है, मतलब तीन आपका सत्ताईस परसेंट के बराबर है, तो एक परसेंट किसके बराबर होगा, नौ परसेंट के बराबर होगा। ठीक है, एक रेशियो आपका नौ परसेंट के बराबर होगा। ठीक, इतनी बात आपको समझ में आई। इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे जो दो रेशियो है वो किसके बराबर होगा, तो दो रेशियो आपका अट्ठारह परसेंट के बराबर होगा। आठ तो दिया गया है, बाकी का कितना बचा है, दस परसेंट बचा हुआ है। दस परसेंट आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं यहाँ से, वो भी आ जाएगा, मतलब ये कैलकुलेट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ से भी निकाल सकते हैं। तो टोटल मैंने तीन तरीके आपको बताए हैं, तीनों ही स्मार्ट मेथड से हैं, तीनों ही मेथड से आप इस तरह के क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और यही वो तरीके हैं जो एग्जाम में आपकी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों ही इंप्रूव करते हैं। देखिए इन सारे मेथड्स में कहीं भी गलती होने की संभावना नहीं, कहीं भी ऐसा हौच पौच सा नहीं है कि आपको गुणा भाग जोड़ने करने में कहीं भी गलती हो सकती है, और ना तो इसमें टाइम लगता है। क्या लगता है, केवल दिमाग लगता है, वो आपने लगा लिया तो आसानी से क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो वीडियो कैसा लगा है मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं कि वीडियो कैसा लगा। आप बताएंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मेरा प्रयास सफल हो रहा है। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करिए ताकि उन्हें भी पता चल सके कि इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और क्या-क्या स्मार्ट टेक्निक्स हैं जो आप लगा सकते हैं एग्जाम टाइम में। चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करिए, जिससे आगे आने वाले जो वीडियोज़ हैं मेरे वो आपको ऐसे मिलते रहेंगे और आपकी जो प्रिपरेशन है और भी अच्छी होती रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा इनकम एक्सपेंडिचर ग्राफ को डिस्कस करने की, उस पर एक एग्जांपल लूंगा और करके दिखाऊंगा कि ये भी आपके सरल ही होते हैं, आसान ही होते हैं, टफ नहीं होते हैं। टफ केवल आपके दिमाग में बैठा हुआ है। कैलकुलेशन आप अपनी स्मार्ट बना लीजिए, सब कुछ आपके लिए आसान हो जाता है। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.